ये पीने में काफी टेस्टी होता है अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आ है तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल भी न भूले साथ में बैल आइकन बटन होगा उसे जरूर प्रेस करें तो चलिए फैंट मिलके स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी कॉल कॉफी बनाने के लिए मैंने लिया या पर दो गलास ठंडा दूद मैं धूद को पहले बॉयल किया फिर फ्रेच में रख दिया ठंडा होने के लिए दो छोटे चमद कॉफी पावडर लिये है चार छोटे चममद मैंने चीनी लिया है आप अपने इस आपसे कम्याद सबसे पहले हमें जिस ग्लास में सॉप करना है उसे हम डेकुरेट कर लेंगे यहाँ पर मैंने दो ग्लास लिया है फन फून का यहाँ पर मैंने चॉकलेट सिरप लिया है आप किसी भी ब्रैंड का चॉकलेट सिरप ले सकते हैं अब हम इस तरीके से चॉकलेट सिरप को ग्लास में पोर करेंगे यह देखिए इस तरीके से ग्लास को हलका सा राउंड राउंड करते हुए हमें चॉकलेट सिरप को पोर करना है यह देखिए हमारा यहाप एक ग्लास रेडी हो गया इसी तरीके से हम दूसरा ग्लास भी रेडी कर लेंगे ये देखिए हमारे दोनों ग्लास रेडी हो गया है अब हम इसे फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए तब तक हम अपने कूल कॉफी की तैयारी करते हैं हमने यहां पे चीनी और कॉफी लिया था इसको मिक्स कर देंगे एक से डेड़ चमब्च में यहां पे गरम पानी डाला है इसको हम अच्छे से गोलेंगे जब तक चीनी मेल्ट रहा हो जाए इसका हमें गोल के सिरुप बना लेना है यह देखिए हमारी चीनिया मेल्ट हो गई है हमारा सिरप रेड़ी है एक जार लेंगे हम जिसमें हम यह दो गलास ठंडा दूट डालेंगे और यह जो हमने सिरप बनाया था इसे डाल देंगे यह बर्फ के क्यूप्स डाल देंगे और लिड को हम अच्छे से लगा देंगे और ब्लेंड करेंगे कम से कम एक से डेड़ मिनट के लिए हमें इसे अच्छे से ब्लेंड करना है यह देखिए हमारे यहां कोड काफी तयार हो गई है अब हम इसे सर्फ करते हैं सर्फ करने के लिए हमारे यहां पर ग्लास सेट हो गया है अब हम यहां पर एक एक ग्लास में कॉफी को डाल देंगे इस तरीके से आइस क्रिम डाल देंगे दोनों ग्लास में हम यहां पर मैंने ग्रेट किये विड चॉकलेट से डेकॉरेट किया है आप और भी चीजों से डेकोरेट कर सकते हैं, जैसे कोको पाउडर या कॉफी पाउडर, चॉको रोल लगा लेंगें, यहां हमारी कोड कॉफी रेडी हो गई है, अगर आपको मेरी कोड कॉफी की रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट करके जबूर बताएं, साथ में लाइक का बटन होगा, उसे जरूर प्रेस करें, मिलते हैं आप नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए, बाबाई